आज अम्रिसर के अंदर सुबह से ही बहुत भी ब्यंकर बारिश हो रही है जहां पर भी आप देखेंगे सड़कों के उपर आपको सिर्फ पानी ही पानी दिखेगा इस वज़ा से आज हम लोग कोई शूट आउट नहीं कर पाए हैं इसलिए आज हम आपको एक पुरानी वीडियो ही दिखाएंगे आईए आज हम आपको जो कोठी दिखाते हैं उसके बारे में बताते हैं आज हम आपको एक 3BHK की कोठी जो की 200 स्केर याड के अंदर बनी हुई है वो दिखा रहे हैं ये इस कोठी का फ्रंट एलिवेशन है आप देखिए बाहर ग्रीन बेल्ट भी बनी हुई है बाहर आटफुड का दिरवाजा लगा हुआ है कोठी के बिल्कुल ओपोजिट आपको प्रॉपर स्पेस मिलती है आई आपको कोठी अंदर से दिखाते हैं कोठी के अंदर एंटर करते ही पार्किंग स्पेस है और साइड में आप देखेंगे सेट बैक एरिया दिया हुआ है कोठी के अंदर प्रॉपर वेंटिलेशन का ध्यान रखा गया है और एक 3Food का passage area दिया गया है आई आपको कोठी अंदर से दिखाते हैं कोठी के अंदर enter करता ही सबसे पहले lobby area है इस lobby area को as a dining area कम sitting area के रूपह आप इस्तमाल कर सकते हैं floor के ऊपर आप देखेंगे proper marble लगाया गया है विंडोर वेंटीलेशन का proper इस घर के अंदर ध्यान रखा गया है सामने की तरफ देखे किचन है और स्टेरकेस फर्स फ्लोर की तरफ जा रही है पीछे की तरफ दो बेडरूम में आईए आपको ड्रेंग रूम एरिया दिखाते हैं काफी अच्छे साइज का ड्रेंग रूम एरिया है बाहर की तरफ से भी एक एंट्री दी गई है इसके लावा विंडो दी गई है प्रॉपर तरीके से आपका पूरा सीटिंग यहां पर आप बना सकते हैं आईए आपको किचन दिखाते हैं किचन के अंदर आप देखेंगे तो फूल आइट की वुडन कैबनेटरी बनाई गई है जिससे काफी स्टोरेज आपको मिल जाती है किचन के अंदर वेंटिलेशन के लिए विंडो दी गई है प्रॉपर तरीके से किचन बनाई गई है आईए आपको बैक सेट पर जो बैडरूम है वो दिखाते हैं इस बैडरूम के अंदर एक फूल आइट की वार्डरूब बनाई गई है प्रॉपर तरीके से बैड और सिटिंग टेबल लगाया गया है इसी के साथ एक अटैच बात्रूम है और पिछे की तरफ ड़क्ट एरिया है बात्रूम देखिए काफी स्पेशिस बड़ा बात्रूम बनाया गया है प्रॉपर तरीके से टाइल और फिटिंग लगाई गयी है इसी से एक रास्ता पीछे ड़क्ट की तरफ जाता है उस स्पेश को ऐजे अभी स्टोर इस्टोर इस्तमाल कर रहे हैं आप ऐसे वाशिंग एले भी इसको इस्तमाल कर सकते हैं प्रॉपर तरीके से उपर से कवर्श किया गया है यह सेकेंड बैड डूम है इस बैड डूम स बातरूम देखिए, बातरूम काफी अच्छे और बड़े साइस के बनाये गए है, इसका एक दरवाजा बाहर पीछे की तरफ भी है, आईए आपको स्टेर केसे फिर्स फ्लोर की तरफ ले चलते हैं, स्टेर केस के ओपर भी मार्बल लगाया गया है, काफी अच्छे साइस की स स्टेर केस है, सामने देखिए, पैसेज एरिया आ जाता है, ओपर देखिए च्छत के ओपर एक लाइट के लिए रोशन दान बनाया गया है, ये फिर्स फ्लोर का बैडरूम है, इसके साथ भी एक अटेश बातरूम है, अभी बातरूम को एजे स्टोर इस्तमाल किया जा रहा है, पर इसके अंदर प्रॉपर बातरूम की फिटिंग और इंस्टॉल है, आईए आपको फ्रेंट पे एक बाबाजी का कमरा वो दिखाते हैं, पूरे प्रॉपर तरीके से घर बनाया गया है, हर एक चीज के इसके अं काफी बड़ा और खुला एरिया है, फ्रंट पे आप देखें, आपको ग्रीनरी देखेंगी और बाहर की तरफ कोठियां बने हुई है, मम्टी एरे के उपर टैंक लगाया गया, वाटर टैंक, बाहर आप सड़क देखें, ये तकरीवन पंतालिस फुट की सड़क है, रंजीत अवेन्यू से ये सिर्फ चार से पांच किलो मिटर के डिस्टंस के उपर है, रंजीत अवेन्यू आपको मालूम है, अमरी सिर्का एक काफी पौश इलाका है, इसके अंदर आपको हर एक तरह की शॉप, रेस्टोरेंट, बैंक और आफिस ब्लॉक मिल जाएंगे, अ पौड़ा अप्रूब्ड ये कालोनी है, इसके अंदर काफी चोड़ी सड़कें, पारकें, मंदिर वगारा सब इसके अंदर हैं, आपके घर के नज़दी के सारी सुविधाएं आपको मिलेंगी, अगर हमारी दूइ इन्फोरमेशन आपको अच्छी लगती है, तो हमारे च झाल, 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